So welcome back to our home interior series, जहाँ पे हम सारे home interior के सारे आपके क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। ये है एपिसोड नंबर फोर, जहाँ पे हम बहुत ही क्रूशियल पॉइंट कवर करेंगे कि आप अपने लिए एक interior designer या कॉन्ट्रैक्टर कैसे फाइनलाइज करें। सो, राजेश जी, वापस सबसे पहला इंपॉर्टेंट सवाल से ही शुरू करते हैं कि अगर मैं एक home interior के लिए ढूंढ रहा हूँ, कोई designer हो या कॉन्ट्रैक्टर हो, तो उसे कहाँ ढूंढूँ और कैसे ढूंढूँ?
देखिए, आजकल ऑनलाइन बहुत ऑप्शंस अवेलेबल हैं।
जी।
आप जैसे ही ढूंढते हैं interior designer नियर मी, आपको बहुत सारे ऑनलाइन गूगल लोकेशंस पे दिख जाते हैं।
करेक्ट।
कई कंपनीज़ के एडवर्टाइजमेंट भी आपको दिख जाते हैं जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, तो उनके भी एडवर्टाइजमेंट आपको दिखते हैं।
हम्म हम्म।
तो उन सबको आप अप्रोच कर सकते हैं, कॉरपोरेट सेक्टर कंपनीज़ को, इंडिविजुअल interior designers को और कॉन्ट्रैक्टर्स को।
ओके। ओके।
इवेंचुअली आप उनसे इंटरेक्ट करके, उनसे एक्सपीरियंस लेके कि आपको कैसा फील हो रहा है, जिसके साथ आपका गट फीलिंग आता है कि ये बराबर जेन्युइन आदमी है, इसके साथ हम काम ढंग से कर सकते हैं, इसके पास पूरे रिसोर्सेज, एक्सपीरियंस है, ये देखने के बाद आप वो उनको फाइनल कर सकते हैं।
सो एक uh, इस पे बात करते हैं कि क्या-क्या क्वालिटीज़ मुझे एक interior designer या कॉन्ट्रैक्टर में ढूंढनी चाहिए जो कि बहुत क्रूशियल होगा मेरे आगे की जर्नी में।
एक तो उसका एक्सपीरियंस देखिए कि कितने साल का एक्सपीरियंस है।
जी।
दूसरा, वो क्या-क्या सर्विसेज देने में प्रॉमिस कर रहे हैं।
जी।
तीसरा, उनके क्लाइंट रिव्यूज़ देखिए, क्लाइंट क्या कह रहे हैं उनके बारे में, ताकि आप उस तरीके से भी सेफ हो। और चौथा, उनके इंटीरियर स्टाइल्स के बारे में जानिए कि वो किस तरीके का इंटीरियर्स करते हैं और उनके बजट आपके बजट को मैच कर रहे हैं कि नहीं।
हम्म।
ये सारा चीज़ें एक साथ आप लेके आप डिसीजन ले सकते
सो, अभी आता हूँ मैं बहुत ही क्रूशियल टॉपिक पे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज हैं कि एक interior designer, प्रॉपर designer को हायर किया जाए या एक कॉन्ट्रैक्टर को हायर किया जाए और हम ही उसमें थोड़ा बहुत design इनपुट्स दे देंगे।
हैं। देखिए, designer को अपॉइंट करना कभी भी रिकमेंडेबल इसीलिए है क्योंकि एक design का एक उसका एजुकेशन के वजह से और विजन के वजह से पूरे interior में एक design टच आता है।
करेक्ट।
आप जो चीज़ डिज़ाइंड है उसे देखते ही बोल सकते हैं कि ये design चीज़ है, और जो चीज़ सेल्फ इम्प्लिकेटेड है, खुद से बनाई हुई चीज़ें जुगाड़ से, वो चीज़ अपने आप समझती है।
जी।
क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस नहीं होता इंटीरियर्स में, तो हम बुक्स देख के इधर उधर से चीज़ें जोड़ते हैं, जबकि interior designers का बेसिक एजुकेशन भी उसमें होता है, या किसी कॉन्ट्रैक्टर का भी एक्सपीरियंस कम से कम दस पंद्रह साल होता है, तो वो आ, कुछ चीज़ें interior designer के नीचे काम करके या साथ में काम करके भी सीख लेता है। तो design स्टाइल आराम से सीखना एक बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी।
इसका एक और रीज़न ऐसे मैं दूँगा कि आप जब मिनिमम 10 से 15 लाख डाल रहे हैं तो आप 50 से एक हज़ार एक लाख की तरफ मत देखिए जो उसका प्रॉफिट मार्जिन होगा, जो वो डिज़र्व करता है, तो उसकी तरफ आप मत देखिए, आपको उसे देख के design लेना ही चाहिए ताकि आपके उस 10-15 लाख को वर्थ आए, क्योंकि आ, वो छोटे-छोटे चीज़ें ऐसे बताएगा आपको जिससे आपके मनी सेविंग भी होगा और कौन सा मटेरियल कहाँ यूज़ करने से क्या इफ़ेक्ट आता है वो उनको एजुकेशन वाइज भी मालूम होता है और एक्सपीरियंस वाइज भी मालूम होता
करेक्ट। सो इसमें uh, वैसे बहुत दो ऑप्शंस मेरे को डिज़ाइनर में नज़र आते हैं। या तो बड़े ब्रांड्स हैं जो मार्केट में एग्जिस्ट करते हैं, जो design एंड टर्न की प्रोडक्ट ये करते हैं, सप्लाई करते हैं, एंड दूसरे होते हैं इंडिविजुअल डिज़ाइनर्स। तो इन दोनों के बीच में मुझे किसको choose करना चाहिए?
है। देखिए, जो बड़े ब्रांड्स हैं, जैसे कि मैं अभी नाम ले लेता हूँ, लिव स्पेस है, होमलेन है, design कैफ़े है, और जो interior designers हैं वो जो एजुकेशन करके खुद का एक फर्म खोलते हैं जिसके नीचे थ्री डी व्यू मेकर और interior designers काम जॉब के लिए होते हैं और उनके खुद के कॉन्ट्रैक्टिंग टीम्स होते हैं जो कि उनके साथ पिछले 10-15 साल से उनके साथ ही काम करते हैं।
करेक्ट। हम्म
तो ये दो वर्ग है बेसिकली। जो पहले वर्ग मैंने बोला जो कॉम्पिटिटिव interior टेक वाले लोग रहते हैं, जैसे होमलेन या लिव स्पेस है, इन लोगों का विजन रहता है कि कैसे आ, काम फास्ट करें, कैसे काम लीन करें और जल्द से जल्द कैसे प्रॉफिट बनाया जाए और काम ख़त्म किया जाए।
ओके।
जबकि interior designer का कोर अंदर से डिज़ाइनिंग होता है, तो it is always recommendable कि आप interior designer को दो, but see if he is in an professional, उसके वैल्यूज़ भी वैसे हों कि वो interior designer आपको वारंटी गारंटी दे रहा है, वो interior designer आपके बजट में चीज़ें बिठा रहा है और आपके design स्टाइल या रिक्वायरमेंट को अच्छी तरह समझ रहा है।
यस। ओके।
ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन जो ब्रांड्स हैं ये नहीं करते, ये भी करते हैं ऐसा, लेकिन आ, ये थर्ड पार्टी आ, से एग्जीक्यूशन करते हैं। जो ये सारे ब्रांड्स हैं ये लोकल interior designers को हायर करके उनसे उनके एस ओ पीज़ दे के उनसे आ, करवा लेते हैं, या तो ये लोकल फैक्ट्रीज़ को हायर करके उनसे काम करवाते हैं और फिर वो थर्ड पार्टी से काम करवा के they are just a mediator acting between you and the third party.
करेक्ट। उनसे थर्ड पार्टी। हम्म Okay.
So it is always recommendable to go to direct interior designer from my side, if I would you ask me then.
So uh, अभी इसमें भी uh, बहुत बार क्या होता है कि कुछ हमारे पहचान के निकलते हैं, जैसे कि मेरे चाचा का किसी ने घर किया था या मेरे दोस्त के फ्रेंड का किसी ने किया था, तो वो रिकमेंड करता है अरे तू interior कर रहा है तो इससे करवाइए, मस्त आदमी है। सो रेफरेंस के प्रेशर में आके मुझे रेफरेंस से काम कराना ज़रूरी है या फिर बाहर के लोगों को भी इक्वली ट्रस्ट किया जा सकता है?
आप रेफरल जिसका मिला है आपको <clears throat> उनसे भी एस्टिमेट ले लीजिए और बाहर के दो तीन लोगों से और ऑनलाइन कंपनी से भी एस्टिमेट ले लीजिए, ताकि आपको फेयर डील मिले, आपको समझ में आए कि क्या करना है।
जी। जी।
उसके बाद उनके design स्टाइल्स देख लीजिए उनके वेबसाइट में या फ़ोटोज़ थ्रू या उनके लाइव साइट देख के, और उसके बाद आप खुद से डिसीजन ले सकते हैं। रेफरल में जाना अच्छा ही है क्योंकि कोई रिकमेंड कर रहा है, यानी कि उसने उन्हें वैल्यू दिया है, इसलिए वो रिकमेंड कर रहा है।
Correct.
तो referral is always preferable.
So thank you so much today जो हमने uh, पूरे डिज़ाइनर को एक फाइनल करने के लिए जो जो फैक्टर्स आपको लगेंगे, जो आपको देखने हैं, आई होप दिस इससे आप बहुत अच्छा डिसीजन ले सकते हैं अपने होम इंटीरियर्स के लिए। नेक्स्ट वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जब हम बात करेंगे कि आप इन सब interior designer से जो एस्टिमेट लेते हैं उसको कैसे रीड करेंगे और कंपेयर करेंगे। So stay tuned.